Hello everyone, I am jyoti Jha, welcome to YouTube channel. और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel NCERT the mind. आज मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ class 1 की English book unit 3 One Little Kitten. लेकिन आपने मेरा चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दीजिए ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। One Little Kitten, listen and enjoy this poem. आप इसे ध्यान से सुनिए और इसे, इस पोएम को एंजॉय कीजिए। One little kitten, two big cats. एक छोटा सा बिल्ली का बच्चा और दो बड़े बिल्ली। Three baby butterflies, four big rats. तीन बेबी बटरफ्लाइज है और चार बड़े चूहे हैं। Five fat fishes, six sad seals. पांच मोटी मछलियां हैं और छह उदास सील्स हैं। सील जो कि समुद्र में रहते हैं मछली। Seven silly seagulls, eight happy eels. सात मूर्ख सेगुल्स है, सीगुल्स जो एक पक्षी है, मूर्ख सेगुल्स है और एट ईल्स है, खुश, बहुत ही खुश है वो ईल्स है। ईल्स भी एक मछली होती है जो समुद्र में होती है, करंट वाली मछली। Nine nervous lizard, ten brave bees. नौ नर्वस लिजार्ड हैं, घबराए हुए लिजार्ड्स हैं और दस बहादुर मधुमक्खियां हैं। Eleven smelly elephant, twelve fat fleas. Eleven जो है बदबूदार हाथी हैं और बारह मोटी मधुमक्खियां हैं। Thirteen alligators, fourteen whales. तेरह एलिगेटर घड़ियाल हैं और चौदह वेल्स हैं। Fifteen donkeys with fifteen tails. पंद्रह डंकी खच्चर हैं अपने पंद्रह टेल के साथ, पूंछ के साथ पंद्रह डंकीज हैं। चलिए बच्चों अब न्यू वर्ड्स करते हैं। आपको पता है कैट मीन्स क्या होता है? बिल्ली। फैट मीन्स मोटा, रैट मीन्स चूहा, सैड मीन्स उदास और टेन मीन्स दस। Let's read. A fat cat saw a rat. एक मोटा सा बिल्ली, बिल्ली ने देखा एक चूहे को।
Reading is fun. अब एक्सरसाइज बनाते हैं। How many kinds of creatures are there in the poem? Question है how many kind, how many kinds of creatures are there in the poem. इस पोएम में आपने कितने कितने क्रिएचर्स जो हैं आपने देखा, तो आप क्या बताएंगे? आंसर इसका लिख लीजिए। There are many creature in poem. They are kitten. हम लोगों ने जिसे जिसे देखा तो आप उसे लिखिए। Kitten, cat, butterflies, rat, fish, seal, seagull, eel, lizard, bee, elephant, alligator, fleas, whale and donkey. इतने सारे हम लोगों ने क्रिएचर्स देखा, तो आप इसे लिखिए। दूसरा क्वेश्चन है, आर द सील्स हैप्पी? क्या सील्स जो हैं वो हैप्पी थे, खुश थे, खुश हैं, सील खुश हैं? तो इसका आंसर आप लिखेंगे no, the seals are sad. Seals उदास हैं। Let's talk. अब अगला क्वेश्चन है, where do the fish live? Fish, answer लिखेंगे फिश लिव इन वाटर। अगला क्वेश्चन है, what are the other things found in water? कौन कौन से दूसरे जीव जो हैं वो पानी में पाए जाते हैं और क्या क्या पाए जाते हैं पानी में? तो आंसर लिखेंगे the other things found in water are fish, eel, seal, whale, alligator etcetera. अब अगला क्वेश्चन है, there are many creatures in the poem, which ones have you seen? मतलब कि आपने बहुत सारे क्रिएचर्स इस पोएम में देखा, उनमें से आपने किसे किसे खुद अपनी आंखों से देखा है? तो आंसर लिखेंगे I have seen kitten, cat, butterflies, rat, fish, lizard, bee, elephant, fleas and donkey. ये सारे चीज़ हम लोगों ने अपने आंखों से देखा है। अब है tell us about when you feel. अब आप कब ऐसा महसूस करते हैं, आप बताइए। देखिए सैड है, सैड आप कब फील करते हैं? तो व्हेन समवन स्कॉल्ड मी, जब आपको कोई डांटता है तो आप सैड फील करते हैं। ब्रेव कब फील करते हैं? When I do something adventurous, जब आप कुछ आश्चर्यजनक, कुछ खतरनाक चीज़ काम करते हैं तो आप बहुत ही अपने आप में ब्रेव फील करते हैं। और हैप्पी कब फील करते हैं? When I get full marks in exam, जब आपको एग्ज़ाम में फुल मार्क्स आता है तो आप हैप्पी फील करते हैं। उसके बाद है नर्वस।
In exam I feel nervous. जब आपका एग्ज़ाम होता है तो आप नर्वस फील करते हैं। हाँ, अब आगे है let's share. Make face to show your feeling to your friends. आप अपना फीलिंग कैसे शेयर करते हैं, कैसे शो करते हैं? जब फ्रेंड आपका, आपको देखता है तो कैसा आप फीलिंग करते हैं? देखिए किस टाइप से फेस बनाते हैं। जब सैड होते हैं तो आप सैड जैसा फेस बना लेते हैं। जब ब्रेव होते हैं, जब आप बिल्कुल बहादुरी वाला काम करते हैं तो आपका फेस कैसा रहता है। नर्वस होते हैं तो किस टाइप का रहता है, और हैप्पी होते हैं तो आपका फेस इस टाइप का रहता है। अब आगे है let's draw. Look at the pictures of the animals given below and underline them in the poem. Then trace the letter. ये सारे लेटर्स जो दिए गए हैं, किटन है, इस पर ट्रेस करना है। सारे को आप ट्रेस कीजिए इस तरह से, जैसे है ये के किटन, बी से बटरफ्लाई, सी से कैट, आर से रैट, एफ से फिश, एस से सील, है ना। इस तरह से आप सारे को, आप इस तरह से आप सारे में ट्रेस कर लीजिए खुद। उसके बाद से अलाउड है। बच्चों आप अपने बुक निकाल के उसमें ज़ोर से थोड़ा आवाज़ लगा के आप पढ़िए इसे। M, he, if, in, is, it, me, my, no, of, on, so, to, us, we, all, and, bad, big, beat, but, can, cat, cry, day, dog, fat, let, meet, not, one, pig, rain, red, sad, show, sit, sun, tan, the, try, to, was, wet, you. Look and read. Say these words aloud. Then match them with the pictures by drawing line. अब इसे आप इस पिक्चर्स को ड्राइंग लाइन से आप मैच कीजिए। देखिए इसे आप कैसे मैच करेंगे, है ना। जैसे कि आप एक मिनट, ये एक्स है ना, एक्स को जैसे आप इस ड्राइंग लाइन से ऐसे मैच करेंगे। उसके बाद है एंट है तो ये एंट ऐसे करेंगे आप। पेन है तो ये पेन को इस तरह से मैच करेंगे। उसके बाद टैप है, टैप इस तरह से करेंगे आप। उसके बाद ये सारे जिस तरह से आपका जैसे जहाँ है आप उस तरह से मैच कर लीजिए, ठीक है। ये आगे है, ये सारे को मैचिंग कीजिए आप। और उसके बाद फिल इन द ब्लैंक्स है, इसमें भरिए आप। B A G bag, H E N hen, ये सारे ऊपर दिए गए हैं, आप उनमें भर दीजिए, ठीक है बच्चों। अब आपको ये चैप्टर कैसा लगा आप इसे कमेंट कीजिए और अपना ख्याल रखिए। Take care, bye, thanks to watch my video.